Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज जो इस वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की हम डिस्कस करने जा रहे हैं गाइस, वो यहाँ पर बेसिल की तरफ से वेरियस पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है। पहले मैं बता दूं, BECIL broadcast engineering consultants India limited एक बहुत बड़ी मिनी रत्ना इंजीनियरिंग की कंपनी है। यहीं से वेरियस पोस्ट पर यहाँ पर ट्रेनिंग की वैकेंसीज आउट की गई है। ट्रेनिंग की पोस्ट में बात करूँ तो इलेक्ट्रिशियन और लाइनमैन की पोस्ट पर करीब यहाँ पे 1500 पोस्ट के लिए बम्पर वैकेंसीज निकाली गई है, जैसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। तो चलिए गाइस, इस वीडियो में Official Notification के जरिए फुल डिटेल्स की जानकारी लेंगे कि बेसिल से निकाली गई वैकेंसीज का सिलेक्शन प्रोसेस, एप्लीकेशन प्रोसेस, कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, एज लिमिट्स और एप्लीकेशन फ़ी वगैरह क्या रहने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को जो है वो ऑल कर लीजिएगा। इसी तरह गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट पाने के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे Success Dilip 24 पर भी फॉलो कर सकते हैं। रिलेवेंट न्यूज़ और यहाँ पे काफ़ी सारे यहाँ पर जो है वो क्वेरी आपको आंसर मिल जाएगी। तो गाइस ये रही Official Notification, आप देख सकते हैं जो कि बेसिल के द्वारा जारी की गई है 5 अक्टूबर 2020 को, रिसेंटली है। यहाँ पर जो वैकेंसीज आउट की गई है आपका पश्चिमांचल, मध्यांचल तथा पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम limited, Uttar Pradesh power corporation, जिसे हम यूपीपीसीएल के नाम से जानते हैं, उपक्रम उत्तर प्रदेश सरकार के विद्युत विभाग द्वारा अतिरिक्त जनशक्ति की मांग के मद्देनजर 1500 जो संविदात्मक यानी कि पोस्ट है आपके लिए आउट की गई। इलेक्ट्रिशियन यानी एसएसओ जिसे lineman, ITI diploma, TG two electrician जो स्किल्ड एवं सहायक लाइनमैन, इसके लिए वैकेंसीज आउट की गई है। सिंपली इलेक्ट्रिशियन और लाइनमैन के लिए बोले तो ज़्यादा बेटर होगा, आप समझ ज़्यादा पाएंगे। चलिए बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। वह अभ्यर्थी इसे तैंतीस ग्यारह, तैंतीस ग्यारह क्या है मैं बताने वाला हूँ के उपकेंद्र उप, जो उपरोक्त योग्यता के साथ साथ दो वर्ष का, यानी कि जितने भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं उसमें यहाँ पे दो वर्ष का अनुभव होगा, यानी एक्सपीरियंस है, उनकी सीधी भर्ती होगी। घबराइए नहीं, सभी का अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उनको सीधी भर्ती किया जाएगा जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं। अदरवाइज आप जो हैं वो फ्रेशर हैं तो फ्रेशर अभ्यर्थियों की भर्ती अकाल्पनिक प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद ही होगी, यानी उसकी भी भर्ती होगी, लेकिन उनका यहाँ पे छोटी सी ट्रेनिंग होगा, कम से कम यहाँ पर सात दिन से लेकर एक महीने का टाइम होगा, उसी के बीच में किसी किसी का सात दिन, पंद्रह दिन, एक महीने में होगा, और उस ट्रेनिंग को कंप्लीट करने के बाद फाइनली आपका भी सिलेक्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है वह अभ्यर्थी जो कि सिर्फ एट पास जो है लाइनमैन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उनका भी केंद्रीय जो दो, दो वर्ष का एक्सपीरियंस है उनको भी सीधी भर्ती की जाएगी, और बिना एक्सपीरियंस की आपको यहाँ पर जो है वो प्रशिक्षण यानी कि जो ट्रेनिंग है उसको लेकर उसके बाद जब प्राप्त हो जाएगी, सर्टिफिकेट मिल जाएगी, उसके बाद आपको दी जाएगी। ट्रेनिंग भी यहीं दी जाएगी, कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है आपको, जो कि मैं बताने जा रहा हूँ। इससे पहले ये इंपॉर्टेंट नोटिस है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और जो कैंडिडेट पहले भी आवेदन कर चुके हैं वो डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए प्रोजेक्ट समन्वयक यानी प्रोजेक्ट जो आपका कोऑर्डिनेटर बोलते हैं उनका मोबाइल नंबर यहाँ पर मिला है। इसके व्हाट्सअप के ज़रिए अपने रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर सेंड कर सकते हैं, जो कि डीवी के लिए। विद न्यू कैंडिडेट हैं तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा यानी अप्लाई करना पड़ेगा, उसके बाद ही इनके नंबर पे आपको भी अपना नाम, पोस्ट, मोबाइल नंबर तत्काल भेजें। यानी कि आप अभी देख रहे हैं तो आप अभी सेंड मत कर दीजिएगा, इसका Online form फिल करके आप जस्ट इसको सेंड कर दीजिएगा। अभ्यर्थी कहाँ पे इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक है यहाँ पर दे दी गई है। सिलेक्शन होने के बाद आपको कहाँ पर सिलेक्शन जो पोस्टिंग होगी ये आपको मैंने पहले भी बता चुका हूँ। चलिए बात करते हैं Official Notification में। तो पाँच अक्टूबर से इसका Online form यानी कि आज से ही रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, आप फिल कर सकते हैं। लास्ट डेट इसका बीस नवंबर सॉरी बीस अक्टूबर तक ही रखा गया है, तो काफ़ी कम टाइम है। जो भी एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई करें। और प्लेस टेस्ट एंड डीवी के लिए आपको जो बुलाया जाएगा नोएडा, यहाँ पर कोई भी यहाँ पर जो एग्जामिनेशन नहीं होगा, तो जो आप टेंशन मत लीजिएगा एग्जाम्स की, ये आपको ध्यान होना चाहिए। चलिए बात करते हैं उन कैंडिडेट जिन जो फ्रेशर हैं उनको ट्रेनिंग किस प्रकार का होगा। मैं बात करूं basically skill development training programme, वही शेड्यूल है same to same, basic concept plus जो आप देख सकते हैं और प्रोफेशनल और प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट होता है उसी की तरफ से होगा, ड्यूरिंग होगा। और डिस्चार्ज आप देख सकते हैं तैंतीस ग्यारह जिसे बोलते हैं, ये सिंपली सभी तैंतीस ग्यारह के अंडर में आती है। और जहाँ पर भी ट्रेनिंग होगा आप देख सकते हैं जनपुर बस्ती है, कोई मेरठ करके है। यहाँ पे क्वालिफिकेशंस में सबसे पहले बात करूँ तो ITI certificate in electrical trade with आपका wireman as recognised by NCVT या फिर SCVT, higher technical degree diploma in engineering TG two. उसके अलावा अगर आपका पास आईटीआई नहीं है तो हायर टेक्निकल डिग्री जो diploma in engineering TG two and with जो होता है solve process overall certificate for electricity safety with, यानी दोनों के साथ आपका एटलीस्ट दो साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए। सेवन डेज़ की ट्रेनिंग होगी और इसके लिए छः हज़ार रुपये आपको पेमेंट करनी है। इसके बीच में कोई भी स्टेपन आपको नहीं मिलेगा। नेक्स्ट वही है basic knowledge of electrical equipment तैंतीस ग्यारह जो है KV station and safety measure के लिए, वो सेम टू सेम यहाँ पर जो रखा गया है सिलेबस, सॉरी यहाँ पे क्वालिफिकेशंस पंद्रह दिन की ट्रेनिंग ग्यारह हज़ार आपको देनी है, कोई भी स्टेपन नहीं मिलेगा। फिर वही सिस्टम है तैंतीस ग्यारह, यहाँ पर भी आपको क्वालिफिकेशन जो है वो सेम रखा गया है। तीस दिन की यहाँ पर ट्रेनिंग होगी और पंद्रह हज़ार फी आपको देनी है और यहाँ आपको स्टाइपेंड मिलेगी। कितनी मिलेगी ये मेंशन नहीं किया है, लेकिन स्टाइपेंड आपको कुछ मिलेगी। और बेसिक नॉलेज यहाँ पर मैं बात करूँ सेम है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ एट पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है विद एक साल की उसके पास एक्सपीरियंस इलेक्ट्रिकल स्ट्रीम में होनी चाहिए। तीस दिन एक मंथ की ट्रेनिंग पंद्रह हज़ार आपको देनी है। और यस यानी कि स्टाइपेंड यहाँ भी मिलेगी, लेकिन कितनी मिलेगी ये पता नहीं, क्योंकि ये मेंशन अभी नहीं किया गया है।
चलिए फाइनली बात करते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया। जो भी एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं उनको डायरेक्टली यहाँ पर जो है वो सिलेक्शन कर लिया जाएगा और जो अंडर यहाँ पर जो ट्रेनिंग में देंगे, ट्रेनिंग के बाद उनकी एग्ज़ाम्स होगी, फिर मेरिट बनेगी। मेरिट में जितना भी उनका मार्क्स आता है, ओवरऑल अगर आपका 80% आता है एलिजिबल तो फ्री ट्रेनिंग किया जाएगा आपको। Candidate who secure at least कम से कम 70% तो 6000 आपको लगेगा और 50% है तो 11000 और 35% है तो 15000 लगेगा। तो यानी सबको पेमेंट नहीं करना है फ़ी के लिए, ट्रेनिंग के लिए, जिनका मार्क्स होगा उसी के भी आपसे आपको यहाँ पर ट्रेनिंग की जाएगी। और गाइस जिसका फॉर्म फिल करने के लिए आपको एप्लीकेशन फ़ी यानी कि सॉरी रजिस्ट्रेशन फ़ी आपको जो है वो पेमेंट करना है। 500 फ़ी आपको देना है उन कैंडिडेट को जो कि जनरल और ओबीसी से बिलोंग करते हैं एंड ढाई सौ रुपया दो सौ पचास रुपया देना है जो कि S T S C P H candidate हैं। Only N E F T R T S demand ही होगा। और जो देख सकते हैं ड्राफ्ट फॉर जो कि होगा उसके द्वारा यहाँ पर ही अप्लाई कर सकते हैं, जो कि ओनली एन ई एफ टी होगा तो अलग क्राइटेरिया यहाँ पर नहीं रखा गया है गाइस। तो ऑनलाइन आपको पेमेंट करना है, नेट बैंकिंग वगैरह से ही आप कर सकते हो। यहाँ पे नेम ऑफ the bank वगैरह दिया है, अकाउंट नंबर, IFSC code और ब्रांच एड्रेस भी दे दिया गया है। और जो भी फॉर्म फिल करनी है 20 अक्टूबर से पहले कर लेना तो ज़्यादा बेटर है। होपफुली गाइस यही है जनरल इन्फॉर्मेशन। काफ़ी लंबा प्लेट जो है नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करके चाहें तो पूरी रीड कर सकते हैं, जो कि मुख्य इंपॉर्टेंट था मैंने बता दिया है। आपको एलिजिबल लगता है मैं अप्लाई कर सकता हूँ, ट्रेनिंग में कर सकता हूँ तो ज़रूर अप्लाई करें, अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी है। और वैसे भी गवर्नमेंट जॉब अभी तो निकल नहीं रही है तो जो भी आ रही है ज़रूर यहाँ पे कर लें, कोई ज़्यादा यहाँ पर जो क्राइटेरिया नहीं रखा रहा है आप चाहते हैं तो। और जहाँ पे लग रहा है कि पैसा ज़्यादा लग रहा है तो ना करें, कोई ज़्यादा यहाँ पर जो है वो बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ है, लेकिन आप अफोर्ड कर सकते हो तो देख लीजिए अपने हिसाब से। वीडियो को यूजफुल लगाओ, लाइक करें, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। आप चाहते हैं मैं इसकी फॉर्म वाली वीडियो ले आऊँ तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।